नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चंस को, तो मेरे साथ बने रहिएगा शुरू से अंत तक, ठीक है। और जहां पर भी आपको एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत लगेगी मैं वहां पर एक्सप्लेनेशन ज़रूर दूंगा, ठीक है। जितने भी क्वेश्चंस हैं जहां पर आपको लगता है कि यहाँ पे कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है तो मैं वहाँ पर आपको कॉन्सेप्ट प्रोवाइड कराऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिएगा शुरू से अंत तक। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर कर दीजिएगा और इसके साथ ही ऑल को सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी अच्छे से हो सके, ठीक है। और दोस्तों एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है तो अपने पढ़ाई पे फोकस करिए, ठीक है। और आप लोगों के लिए बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ चलिए हम शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का जो पहला प्रश्न है, निम्न में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमको बताना है कंठ से निकलने वाली ध्वनियाँ कौन सी हैं। तो आप लोग पहले ऑप्शन को चेक करिए, पहले आप लोग बोल के देखिए क और ख को, ठीक है। तो क और ख दोनों बोल के देखेंगे तो आप क्या देख रहे हैं कि आपकी जो ध्वनि निकल रही है वो कंठ से निकल रही है। कहाँ से निकल रही है? कंठ से निकल रही है। इसका मतलब यह है कि ऑप्शन नंबर वन ही यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। क और ख जो है कंठ्य ध्वनियाँ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, भाषा की सबसे छोटी इकाई है, ठीक है। तो मेरे दोस्तों आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि पिछले वीडियो में ये वाला प्रश्न गलत हो गया था, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। आज मैं इस प्रश्न को सही करा के आप लोगों से अपील करता हूं कि इसको आप लोग सही वाले यानी कि इस वाले क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिए। भाषा की सबसे छोटी इकाई जो है वो वर्ड होता है। क्या होता है? वर्ड होता है भाषा की सबसे छोटी इकाई, ठीक है। वर्ड, जैसे कि अगर हम वजन की बात करें, वजन, ठीक है, तो यहाँ पर ये कितने वर्डों से मिलके बना है? तो तीन वर्डों से मिलके बना है, ठीक है। तो ये एक भाषा का एक शब्द हो गया ना, तो ये जो शब्द है ये तीन वर्णों से मिलके बना है, यानी कि सबसे छोटी इकाई क्या हुई? तो व, ज, न, ये अलग अलग तीनों इकाइयां हैं, ये जुड़ के एक शब्द बनाया है इन इनने, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे छोटी इकाई जो होगी वर्ड होगी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से अशुद्ध है, इनमें से हमें अशुद्ध शब्द को आ, क्या करना है? छांटना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर वन अंत्याक्षरी है, टू है आगामी, तीन है आकाश और चौथा है आवाज, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें ऊपर वाले जो तीन ऑप्शन दिखाई पड़ रहे हैं ये तो क्या है, सब सही दिख रहे हैं, ठीक है। सारे ये शुद्ध शब्द हैं, ठीक है, ये तीनों शुद्ध हैं। यहाँ पर एक शब्द जो है ये आवाज़ जो है ये अशुद्ध है, ठीक है, क्योंकि अ लिखा है जबकि होना क्या चाहिए था, आवाज़ होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? आवाज़। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर जो है वो अशुद्ध है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमको शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, ओके।
तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन देखते हैं, प्रतिवादी लिखा है, ऑप्शन नंबर टू है प्रतिवादी, ऑप्शन नंबर तीन है प्रतिवादी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार है प्रतिवादी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन। ये जो शुद्ध वर्तनी होती है इसकी प्रतिवादी, ठीक है, प्रतिवादी, ओके। तो यहाँ पे option number one is correct, okay. चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है वाक प्लस ईस, ठीक है, वाक धन ईस, यानी कि ये बन जाता है, इनका जब संधि होती है तो बन जाता है वागीश, ठीक है। इनमें कौन सी संधि है? तो यहाँ पर देख लीजिए, इसमें जो संधि है वो है आपका व्यंजन संधि। तो व्यंजन संधि किसे कहते हैं, उसको पहचानने का जो तरीका है, जब व्यंजन और स्वर का मेल होता है तो जो परिवर्तन उत्पन्न होता है, या फिर कह सकते हैं व्यंजन या व्यंजन का जब मेल होता है तो जो परिवर्तन उत्पन्न होता है उसको हम व्यंजन संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यंजन संधि, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वाक और ईस का जब मेल हुआ है तो वागीस बन गया है। यहाँ पर कुछ परिवर्तन हुआ है देखने को, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं व्यंजन संधि। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? इसमें बताना है हमको कि यहाँ पर देख रहे हैं आप कुछ शब्दों को जिसमें हमको छांटना है कि इसमें प्रत्यय से कौन से शब्द का निर्माण हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभियोग लिखा है, व्यायाम लिखा है, अपमान लिखा है। तो यहाँ पर कोई भी ऐसा शब्द नहीं है जिसकी रचना प्रत्यय से हुई है, ठीक है। यहाँ पर कोई ऐसा शब्द नहीं है, चाहे अभियोग देख लो, चाहे व्यायाम देख लो, चाहे अपमान देख लो, तो ऐसा कोई शब्द नहीं है इसमें जिसका जो रचना हुआ हो वो प्रत्यय से हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, अवनत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, ठीक है। अवनत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, यहाँ पर ऑप्शन है नत, अ, अव, अवन, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है अव, ठीक है। क्या है? अव। अव जो है उपसर्ग है, यानी कि पहले जो लगता है उपसर्ग में, यानी कि शब्दों में जब क्या होता है सबसे पहले शुरुआत में ही जो शब्द जुड़ जाए उसको हम उपसर्ग बोलते हैं, और लास्ट में जब जुड़ता है तो उसको प्रत्यय बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या है? अव। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए ई, ई, धानी और आनी। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है सावधानी में, मतलब आपने देखा होगा कि सावधान, इसका जो मूल शब्द है वो है सावधान, ठीक है। और इसमें अगर हम क्या कर दें, कौन सी ई, बड़ी ई की मात्रा लगा दें, ठीक है, क्या लगा दें, बड़ी ई की मात्रा लगा दें, तो वो क्या बन जाएगा, सावधानी बन जाएगा, ये वाला शब्द बन जाएगा। तो यहाँ पे जो प्रत्यय है वो क्या है, क्या है यहाँ पर, ई है, बड़ी ई है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, महावीर शब्द में कौन सा समास है, ठीक है। तो महावीर, ठीक है, महावीर शब्द को आप देखिए, महावीर शब्द में कौन सा समास है, तो महावीर यानी कि वीरों में जो महान है, ठीक है, वीरों में जो महान है उसको हम महावीर बोलेंगे, ठीक है। यानी कि हम किसको बोलते थे महावीर, तो भगवान जो हनुमान जी हैं, ठीक है, उनको हम महावीर बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके की जहाँ पे भी भगवान, भगवान ईश्वर वगैरह की जहाँ पे बात होती है, या फिर ऐसा शब्द जो किसी तीसरे की तरफ इशारा करता हो, उसको हम बोलते हैं, उस समास को हम बोलते हैं बहुव्रीहि समास, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है आजन्म शब्द में कौन सा समास है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है आजन्म, ठीक है, क्या लिखा है, आजन्म। तो इस तरीके के जब भी कहीं पे आपको वर्ड मिलते हैं उसका समास पूछा जाता है, चाहे आजन्म लिखा हो, ठीक है, और उसके सामने में अनु, अनु हो, आ हो, प्रति हो, ठीक है, जैसे कि प्रतिदिन हो गया, ठीक है, यथासंभव, हाँ, और हर दिन, इस तरीके के बहुत सारे शब्द जो हैं आपको जहाँ पर भी दिखे, मतलब पहचान मैं आपको बता रहा हूँ, तो वहाँ पे हमेशा अव्ययीभाव समास होता है, ठीक है। इसका पहचान क्या है, पहचान है शुरुआत में जैसे यहाँ पे आ लिखा है, वैसे ही वहाँ पे कहीं पे अनु लिखा होगा, आ लिखा होगा, प्रति लिखा होगा, भर लिखा होगा, यथा लिखा होगा, हर लिखा होगा, ठीक है, यावत लिखा होगा। तो आपको तुरंत पहचान लेना है कि यहाँ पर अव्ययीभाव समास है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है नदी नाले में कौन सा समास है। तो जहाँ पर भी आपको इस तरीके का दिखे, नदी नाला, माता पिता, ठीक है, जैसे यहाँ पे माता और पिता लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ पर माता और पिता, तो इस तरीके से तो लिखा हुआ नहीं देखते, आप देखते हैं यहाँ बीच में क्या लगा है, योजक चिन्ह लगा हो। तो जहाँ पर भी योजक चिन्ह लगा हुआ कोई शब्द दिखाई पड़े, तो शब्द शब्द या शब्द का समूह दिखाई पड़े तो उसको हम बोलते हैं, यानी कि वहाँ पर क्या होता है, कौन सा समास होता है, तो वहाँ पर द्वंद्व समास होता है, ठीक है। जैसे बेटा बेटी, माता पिता, भाई बहन, ठीक है, वहाँ पर हमेशा समास कौन सा होता है, तो द्वंद्व समास होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, चौराहा में कौन सा समास होता है। तो यहाँ पे देखिए चौराहा शब्द है, तो चौराहा में हमेशा याद रखिएगा कि जहाँ पर भी किसकी बात आ जाए, जहाँ पर भी आ, क्या नाम संख्यावाचक आ जाए या समूहवाचक कोई कोई शब्द आ जाए, तो वहाँ पर क्या होता है, हमेशा द्विगु समास होता है। क्या होता है, द्विगु समास, ठीक है। जैसे चौराहा हो गया, तिराहा हो गया, ठीक है, सप्त ऋषि हो गया, मतलब जहाँ पे सात ऋषियों का समूह आ गया, तो, तो ऐसे जगह पे हमेशा द्विगु समास होता है, ठीक है। तो इसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। चरण कमल में कौन सा समास है, तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा, कर्मधारय समास है। तो जहाँ पर भी किसी वस्तु के बारे में विशेषता बताई जाए, ठीक है, उस वहाँ पर क्या होता है, हमेशा कर्मधारय समास होता है। तो यहाँ पे देखिए चरण कमल, ठीक है, यहाँ पर चरण को कमल के समान बताया गया है। किसके समान? चरण को कमल के समान बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए विशेषता बताई जा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा, कर्मधारय समास। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से एक तत्सम शब्द चयन करके बताइए। तो हमको बताना है तत्सम शब्द कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अनजान, सच, पता, ये सब तत्सम नहीं है, ये सब तद्भव है, ठीक है। तत्सम शब्द है घोटक, ठीक है। तत्सम शब्द किसे कहते हैं? तो तत्सम शब्द बोला जाता है ऐसे शब्द जिनको संस्कृत से ज्यों का त्यों उठाया गया है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर क्या है, घोटक जो है वो आ, संस्कृत शब्द से आया हुआ शब्द है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से संधि शब्द है, ठीक है। तो संधि शब्द जो है ये तत्सम है, तद्भव है, देशज है या विदेशज है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है तत्सम, ठीक है। तत्सम जो शब्द होता है, मैंने अभी आपको बताया कि संस्कृत शब्द से ज्यों का त्यों उठाया गया हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो संधि शब्द है ना, ये संस्कृत से ज्यों का त्यों उठाया गया शब्द है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है, ठीक है। तो भाववाचक संज्ञा जो है ये आ, कौन सी है यहाँ पर? तो देखिए वीर है, मनुष्य है, गुरु है, शत्रुता है, ठीक है। तो यहाँ पे भाव बताई, जहाँ पे भाव का पता चले, जहाँ पर गुण का पता चले, जहाँ पर दिशा का सॉरी दशा का पता चले, ठीक है, तो वहाँ पर क्या कौन सी संज्ञा होती है? वहाँ पर भाववाचक संज्ञा होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए शत्रुता, शत्रुता क्या है? एक भाव है, ठीक है, एक भावना है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आंसू का बहुवचन क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए आंसू का जो बहुवचन है वो होगा आंसुओं, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मीन का पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। तो मीन का पर्यायवाची, मीन का मतलब होता है मछली, ठीक है। तो मछली का पर्यायवाची शब्द यहाँ पर क्या है? तो ऑप्शन नंबर तीन है मत्स्य है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, पाश्चात्य का विलोम शब्द है, ठीक है। तो पाश्चात्य का जो विलोम शब्द होता है वो होता है पौर्वात्य, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, आयु में बड़ा व्यक्ति किसे कहेंगे, ठीक है। आयु में बड़ा व्यक्ति जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम बोलते हैं ऑप्शन नंबर तीन, जो बिल्कुल सटीक आंसर है इसका, ज्येष्ठ होता है, ठीक है। आयु में बड़े व्यक्ति को हम बोलते हैं ज्येष्ठ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, साहित्य से संबंध रखने वाला, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं साहित्यिक, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, छाती पर मूंग दलना, ठीक है। तो छाती पर जो मूंग दलना है इसका जो अर्थ होता है वो होता है पास रहकर दुख देना, ठीक है। क्या होता है? पास रहकर दुख देना। अगला प्रश्न, शैतान की आंत का अर्थ है, यहाँ पर क्या होगा?
बहुत लंबी वस्तु। शैतान की आंत मतलब बहुत लंबी वस्तु होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। रानी केतकी की कहानी के रचयिता कौन है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है इंशा अल्लाह खां। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कथा सम्राट किसे कहा जाता है? तो निम्न में से कथा सम्राट किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मुंशी प्रेमचंद को। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।